सुप्रीम कोर्ट सोमवार को यानी आज निर्भया गैंगरेप और मर्डर मामले में चार दोषियों में से तीन दोषियों की पुनर्विचार याचिका पर सुनवाई करेगा। कोर्ट ने निर्भया गैंगरेप और मर्डर के चारों दोषियों को पिछले साल 5 मई को फांसी की सजा सुनाई थी, जिसके बाद इन दोषियों ने सुप्रीम कोर्ट में रिव्यू पिटिशन दाखिल की थी। बता दें कि निर्भया कांड के चार दोषियों में शामिल अक्षय कुमार सिंह, इकतीस, ने सुप्रीम कोर्ट के 5 मई 2017 के फैसले के खिलाफ पुनर्विचार याचिका दायर नहीं की है। निर्भया के पिता ने बताया कि उन्हें न्याय की पूरी उम्मीद है। उन्होंने कहा कि निर्भया देश की बेटी थी और देश को इस फैसले का इंतजार है। प्रधान न्यायाधीश दीपक मिश्रा, न्यायमूर्ति आर भानुमति और न्यायमूर्ति अशोक भूषण की पीठ के मुकेश, उनतीस, पवन गुप्ता, 22 और विनय शर्मा की याचिकाओं पर सोमवार को अपना फैसला सुनाएंगे। बचाव पक्ष के वकील एपी सिंह ने बताया कि पवन और विनय की ओर से उनकी रिव्यू पिटिशन पर दलील पूरी हो चुकी थी, लेकिन अक्षय की ओर से रिव्यू पिटिशन बाद में दाखिल की गई, जिस कारण उस पर दलील नहीं हो पाई है और दलील पेश किया जाना बाकी है। वहीं मुकेश की ओर से उनके वकील एम एल शर्मा ने रिव्यू पिटिशन दाखिल कर दलील पेश कर चुके हैं। सरकारी वकील ने दोषियों की फांसी की सजा बरकरार रखने की गुहार लगाई है। सुप्रीम कोर्ट ने अपने 2017 के फैसले में दिल्ली हाई कोर्ट और निचली अदालत द्वारा 23 वर्षीय पैरामेडिक छात्रा से 16 दिसंबर 2012 को गैंगरेप और हत्या के मामले में उन्हें सुनाई गई मौत की सजा को बरकरार रखा था। निर्भया के साथ दक्षिणी दिल्ली में चलती बस में छह लोगों ने सामूहिक बलात्कार किया था और गंभीर चोट पहुंचाने के बाद सड़क पर फेंक दिया था। सिंगापुर के माउंट एलिजाबेथ अस्पताल में 29 दिसंबर 2012 को इलाज के दौरान उसकी मौत हो गई थी। बता दें कि आरोपियों में से एक राम सिंह ने तिहाड़ जेल में कथित तौर पर आत्महत्या कर ली थी। आरोपियों में एक नाबालिग भी शामिल था। उसे किशोर न्याय बोर्ड ने दोषी ठहराया और तीन साल के लिए सुधार गृह में रखे जाने के बाद रिहा कर दिया गया था।